अपराध की ओजना बना रहे एक अपराधी एक देशी कट्टा और चार जिन्दा कार्थूस के साथ पुलिस ने किया गिरफतार खगडिया जिले के मांसी थाना छेत्र के रोहियार पंचायत के बलकुंडा गाउं के पास से एक देशी कट्टा एमचार जिंदा कार्थूस के साथ एक बदमास को मांसी पुलिस को मिली गुप सुचना के आधार पर गिरिफतार किया जहां पुलिस बलको भेजा गया और रोहियार बलकुंडा से एक अपराधी को देशी कट्टा के साथ गिरिफतार कर लिया गया मांसी थाना अध्धिक्स दीफक कुमार ने बताया कि गिरिफतार बदमास बलकुंडा रोहियार गाउन निवासी रामोतार यादो के पुत्र अनिल यादो जो बड़ी योजना को अंजाम देने वाले थे इससे पहले ही पुलिस के गिरिफत में आ गया मांसी थाना प्रभारी दीफक कुमार ने बताया कि अब जेल भेजने की प्रक्रिया अपनाई जा रही है एक गोरी से जा रहा था अप्रादी उसके ओंचक जान्स किया गया उसके कमर से के देशिक कट्टा और चार जिंदा का तोस्परामदी उसके नाम पता पुछा गया तो इसने अपना नाम अनिली यादव पिता स्री सुड़ गया रामोतार यादव घर यार बताया इसका कि दो सोन तीस सुले में जेल वी जा चुकी कहां कराने वाले हैं वह यार कराने हैं